वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार के सातवें चरण के शिक्षक भर्ती में NIOS DElEd टीचर को लेकर जो आपके 2017 से 19 के बीच जो है वो आपके NIOS DElEd कराए गए थे। देखिए यहाँ पर जो आपका क्वालिफिकेशन डिटेल है इसको लेकर बहुत ज़्यादा आपके कंफ्यूजन है, क्योंकि क्वालिफिकेशन में जो है वो आपके दो तरीके का क्वालिफिकेशन जो है वो आपका दिया गया है कि आपका क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ प्लस जो है वो आपका DElEd है या फिर जो है वो आपका Graduation प्लस जो है वो आपका DElEd है, जो कि इसको लेकर आपका बहुत कंफ्यूजन है कि कौन सा वाला ऑप्शन जो है वो यहाँ पर सेलेक्ट करें, ट्वेल्थ प्लस DElEd वाला या फिर जो है Graduation प्लस जो है वो DElEd वाला। तो इसके बारे में हम बात करेंगे। बाकी बहुत सारे कैंडिडेट यहाँ पर क्या किए हैं कि पहले वाले ऑप्शन पे ही जो है वो आपका ट्वेल्थ प्लस जो है वो आपके DElEd जो है वो आपके दिए थे, जो कि उसको यहाँ पर सेलेक्ट करके उन्होंने फाइनल फॉर्म भी जो है वो सबमिट कर दिया। तो मान लीजिए आप फॉर्म भी अपना फाइनल सबमिट कर दिए हैं, तब आपको यहाँ पर क्या करना है उसके बारे में भी जो है हम यहाँ पर जो है बात करने वाले हैं। बाकी यूपी को लेकर भी जो है हम यहाँ पर देखेंगे। जैसे आप यहाँ पर देखेंगे जो आपका फॉर्म भरने का प्रोसेस है उसे आप आगे यहाँ पर जाएंगे, जो कि आपको यहाँ पर क्लियर जो है वो नहीं दिखाई देगा, क्योंकि थोड़ा सा सर्वर जो है वो आपकी समस्या है। बाकी सर्वर सही रहता तो हम आपको यहाँ पर क्लियर जो है वो दिखा देते। बाकी यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देंगे तो आपको पूरा जो है अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। जैसे यहाँ पर इसके ऊपर आपको जो पात्रता और दक्षता वाला था, जैसे आप वहाँ पर क्लिक करेंगे, फिर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको बिंदी की तरह जो है वो टिक करना था, जो कि आप यहाँ पर देखेंगे, जिसमें आपका पूरा डिटेल जो है प्राइमरी टीचर के लिए आपका क्वालिफिकेशन जो है वो आपका दिया था, जिसमें आपके बीएड हो, DElEd हो, या फिर जो है आपका बीएससी DElEd बीएलएड हो, या फिर आपका स्पेशल DElEd वगैरह हो, हर एक चीज़ जो है वो आपका दिया जाता था। जो कि आपको यहाँ पर पहले वाले ऑप्शन पे जो है आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप थोड़ा सा नीचे जो है आपको यहाँ पर आना पड़ेगा। जैसे आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर बोला गया है कि विद्यालय अध्यापक के मूल कोटि एक से पाँच मतलब प्राइमरी टीचर के पद पर जो है नियुक्ति हेतु शैक्षणिक एवं प्रशैक्षणिक योग्यता, जो कि इसका डिटेल जो है वो आपको यहाँ पर इस डिब्बे में जो है आपको यहाँ पर भरना है। जैसे थोड़ा सा यहाँ पर साइड वाले पे आएंगे तो आपको यहाँ पर क्लिक करने के लिए देगा आपका मेन क्वालिफिकेशन। आप यहाँ पर देखेंगे तो इस तरीके से थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि इस तरीके से जो है आपका यहाँ पर दिया गया है, यहाँ पर आपका ऐसे जो है आपका दिया है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पर नीचे इस तरीके का खुलेगा और यहाँ पर चार पांच जो है आपके क्वालिफिकेशन देंगे प्राइमरी टीचर के लिए कि आपका क्वालिफिकेशन प्लस मतलब टेन प्लस टू DElEd है, या फिर जो है आपका Graduation प्लस Graduation के साथ आपने DElEd किया हो, या फिर जो है आपने Graduation के साथ बीएड किया हो, या फिर आप यहाँ पर देखेंगे तो आपका यहाँ पर चौथे या तीसरे या चौथे वाले ऑप्शन पे आपको देखने को मिलेगा Graduation प्लस जो है आपका यहाँ पर DElEd, जो कि इसी को लेकर जो है आपके यहाँ पर कंफ्यूजन है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। पहले वाले ऑप्शन पे आपको मिलेगा ट्वेल्थ प्लस DElEd और तीसरे या फिर चौथे वाले ऑप्शन पे मिलेगा Graduation प्लस जो है आपका DElEd। अब यहाँ पर थोड़ा सा एन से जो, जो DElEd टीचर है उनको यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखना है। सबसे पहले आपको यहाँ पर ये जानना है कि जो आपके बिहार के शिक्षक भर्ती है वो सिर्फ आपकी प्राइमरी शिक्षक भर्ती है, जिसमें आपके टोटल अस्सी हज़ार पद है, और इसमें जो है आपके जूनियर मतलब कक्षा छः से आठ तक की जो है आपकी वैकेंसी नहीं है। तो इसलिए थोड़ा सा आपके लिए यहाँ पर सेफ ये भी है कि आप यदि Graduation का डिटेल नहीं भरेंगे तो भी यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। और थोड़ा सा प्लस पॉइंट यहाँ पर यह भी है कि जो आपका एकेडमिक वगैरह का नंबर होता है, जैसे टेंथ का, ट्वेल्थ का, फिर Graduation का, तो वो आपका इसमें ऐड होता नहीं, क्योंकि इसमें जो आपका जो आपका मतलब जो सिलेक्शन का प्रोसेस है वो आपका एग्जाम के बेस पर है, तो थोड़ा सा यहाँ पर प्लस पॉइंट आपका ये भी बनता है। तो यहाँ पर थोड़ा सा इस बात को ध्यान रखना है। जैसे हम यहाँ पर तीन कैटेगरी में जो है NIOS DElEd teacher को यहाँ पर डिवाइड किया है। जैसे मान लीजिए जो आपका NIOS DElEd है जो आपका 2017 से उन्नीस, सत्रह से उन्नीस के बीच कराया गया था, तो उससे पहले, उससे पहले का मतलब प्योर उससे पहले बीच में जो है वो आपका 2017 से 19 के बीच में नहीं आना चाहिए। उससे पहले यदि आपका Graduation हो गया है तब यहाँ पर जो है आपको यहाँ पर यस मतलब यहाँ पर Graduation मतलब आपको Graduation का डिटेल जो है आपको यहाँ पर भरना है। मतलब आपको Graduation प्लस जो आपका DElEd वाला ऑप्शन है वो ऑप्शन आपको यहाँ पर जो है वो सेलेक्ट करना है। यदि मान लीजिए आपने यहाँ पर फॉर्म जो है पहले ही सबमिट कर लिया और पहले ही सबमिट कर लिया, आप क्या सेलेक्ट करके प्लस टू उसके साथ जो है आप DElEd, तो भी यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, आपको यहाँ पर फॉर्म जो है यहाँ पर कैंसिल नहीं करना है। यदि हम मतलब ऐसी स्थिति में बता रहे हैं कि आप मान लीजिए अभी तक फॉर्म नहीं भरे हैं या फिर आपको करेक्शन करने का मौका मतलब है आपके पास, आप पेमेंट वगैरह नहीं किए हैं, तब यहाँ पर जो है आपका Graduation DElEd से पहले हो गया है तो आप यहाँ पर Graduation का डिटेल जो है भर सकते हैं। इसमें आप Graduation प्लस जो है वो DElEd वाला करिएगा। यहाँ पर देखिए थोड़ा सा मतलब बेनिफिट ये है कि जैसे मान लीजिए भविष्य में, अभी नहीं, भविष्य में कोई प्रमोशन वगैरह का हो या फिर कुछ उस तरीके से होता है तो यहाँ पर आपका देखा जाता है कि आपका मतलब जो क्वालिफिकेशन है, आपके क्वालिफिकेशन में एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन जो है वो आपका किस तरीके से है। तो बस यही जो है वो आपका बेनिफिट है और जो है वो आपका यहाँ पर कोई बेनिफिट जो है वो नहीं है। तो पहले वाले ऑप्शन पे आपका हो गया। दूसरे वाले ऑप्शन पे उनके लिए हम यहाँ पर बात करेंगे कि जैसे मान लीजिए आपने NIOS DElEd किया हो और NIOS DElEd के साथ में ही मतलब जो 2017 से 19 के बीच वाला जो आपका NIOS DElEd है, इसके बीच में ही जो है आपका यहाँ पर NIOS DElEd है, मतलब इसके बीच में आपका कोलेप्स कर रहा है। इसका मतलब यह है कि जैसे मान लीजिए 2018 में भी आप Graduation स्टार्ट करेंगे तब भी आपका 2019 आपका इसी में आ जाएगा, दो हज़ार पंद-, दो हज़ार सोलह भी आप जैसे आपका Graduation है तो भी आपका 2017 इसी के बीच में आ जाएगा। तो मतलब बीच में आपका कोलैप्स नहीं करना चाहिए। यदि इस तरीके का है, भले ही आपने Graduation ओपन यूनिवर्सिटी से, मुक्त विद्यालय से या फिर प्राइवेट विद्यालय से या फिर रेगुलर विद्यालय से किए हैं, तो आप यहाँ पर जो है अवॉइड करिएगा, मतलब आपको यहाँ पर Graduation का डिटेल जो है आपको यहाँ पर नहीं भरना है। तो आपको यहाँ पर ऐसी स्थिति में जो आपका प्लस टू है उसके साथ जो आपका DElEd का है पहले वाले ऑप्शन पे जो है आपको यहाँ पर सेलेक्ट करके आपको यहाँ पर फॉर्म जो है वो सबमिट करना है। यदि मान लीजिए आपने यहाँ पर क्या किया है कि आपने Graduation और प्लस DElEd वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करके आप भी जो है अपना फॉर्म जो है फाइनल सबमिट कर लिए हैं, तो आपको यहाँ पर तो भी आपको यहाँ पर कैंसिल नहीं करना है। बस यहाँ पर हम थोड़ा सा इसलिए बता रहे हैं ताकि आपको मतलब जैसे डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हो या फिर कुछ हो तो उसमें बोला जाए कि आपका Graduation है और जो DElEd है वो एक ही साथ यहाँ पर बीच में दिखा रहा है, मतलब इस तरीके से क्या है। तो बस ये जो आपका किरकिरी है इससे हम आपको बचने के लिए यहाँ पर जो है इस तरीके से बता रहे हैं। बाकी आप अपना फॉर्म जो है फाइनल सबमिट कर लिए तो आप यहाँ पर कैंसिल मत करेगा। तो I hope दूसरा वाला मैटर भी जो है आपको समझ में आ गया होगा। तीसरा वाला यहाँ पर मैटर ये है कि जैसे मान लीजिए आप एन से DElEd कर लिए हैं, उसके बाद जो है आपका Graduation है और आपका Graduation फाइनल हो गया है और वर्तमान में आपके पास डॉक्यूमेंट्स हैं, तब जो है आपको यहाँ पर Graduation का डिटेल जो है आपको यहाँ पर भरना है। मतलब आप Graduation प्लस जो है आप एन मतलब DElEd जो है आपको यहाँ पर सेलेक्ट करके जो है आपको यहाँ पर फॉर्म जो है वो आपको भरना है। यदि मान लीजिए ये जो आपका 2017 है, 2017 से 19 के बीच, मतलब 19 से पहले यदि आपका Graduation स्टार्ट है और उसके बाद जो है आपका अभी तक वर्तमान में आपका Graduation फाइनल हो गया है, तो भी आपको यहाँ पर जो Graduation का डिटेल है उससे जो है आप बचेगा, क्योंकि हम यहाँ पर साफ साफ बोले कि NIOS DElEd आपका कंप्लीट हो जाना चाहिए। कंप्लीट होने के बाद यदि आप Graduation किए हैं, आपका Graduation है और Graduation वर्तमान में आपका फाइनल हो गया है, तब यहाँ पर जो है आप Graduation प्लस जो है आप यहाँ पर DElEd करके जो है आप अपना फॉर्म जो है वो सबमिट कर सकते हैं। तो I hope तीनों मैटर जो है आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा।
आप मान लीजिए जो कुछ भी किए हो, आपके पास Graduation कभी का भी हो, मतलब आप फॉर्म जो है वो सबमिट कर लिए हों, तो आप यहाँ पर जो है आप अपने फॉर्म को जो है कैंसिल मत करिएगा, क्योंकि कोई दिक्कत आपका यहाँ पर नहीं होने वाला है। जो कुछ भी आप भरे हैं, फॉर्म अपना फाइनल सबमिट कर दिए हैं, तो आपको उसी तरीके से छोड़ देना है। बस अपना पूरा ध्यान जो है पढ़ाई पर लगाइए, कोई उतना विशेष जो है वो दिक्कत नहीं होगा। हम उनके लिए यहाँ पर बता रहे हैं जो अभी तक जो है आप अपना फॉर्म नहीं सबमिट किए हैं, या फिर जो है आपको अभी अभी भी जो है वो करेक्शन करने का मौका जो है वो मिला है, तब ऐसी स्थिति मतलब ऐसे कंडीशन में जो है हम यहाँ पर इसके बारे में जो है बात करें। अब यहाँ पर यूपी के लिए थोड़ा सा यहाँ पर बता दें, क्योंकि यूपी में क्या होता है कि जो आपका DElEd होता है, मतलब जो आपका यूपी का DElEd होता है उसमें तो Graduation कंपलसरी होता है, बिना Graduation के आप यूपी का जो रेगुलर DElEd है वो तो आप कर ही नहीं सकते हैं। फिर यूपी के कैंडिडेट भी क्या किया कि पहले वाले ऑप्शन पे ही उन्होंने देखा प्लस टू प्लस टू के साथ जो है Graduation, जो कि जो प्राइमरी टीचर की वैकेंसी होती है उसमें आपका जो प्राइमरी टीचर की वैकेंसी होती है उसमें DElEd के लिए प्लस टू ही मांगा जाता है, Graduation नहीं मांगा जाता है। तो यूपी के जो DElEd रेगुलर DElEd वाले कैंडिडेट हैं वो भी पहले वाले ऑप्शन मतलब रे-, ए, ए, 12th के साथ जो है वो Graduation वाले सेलेक्ट करके जो है उन लोगों ने जो है फाइनल अपना फॉर्म जो है सबमिट कर लिया। तो देखिए ऐसी कंडीशन है। फिर आपके बाद आपको मतलब पता चला कि यहाँ पर हमारे लिए भी ऑप्शन है, कौन सा ऑप्शन, Graduation, Graduation के साथ जो है वो DElEd। तो अब, अब आप सोच रहे हैं कि हम भी जो है अपना फॉर्म कैंसिल कर दें और Graduation प्लस जो है वो DElEd सेलेक्ट करें। तो देखिए बिल्कुल आप गलत करें, आप ऐसा मत करिए। आप जिस तरीके से फॉर्म जो है सबमिट कर दिए हैं वही जो है आप छोड़ दीजिए, क्योंकि यहाँ पर कोई आपको यहाँ पर भविष्य में वर्तमान में कभी भी जो है आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। तो इसलिए आप जिस तरीके से फॉर्म भरें उसी तरीके से छोड़ दीजिए। अब यहाँ पर 12th प्लस आपने DElEd जो है वो सिलेक्ट किया है, तो जो आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा उसमें जो है वो आपका DElEd के डॉक्यूमेंट्स और उसके साथ जो है वो आपका 12th का जो है वो डॉक्यूमेंट्स मांगा जाएगा। Graduation का जो है यहाँ पर आपने फॉर्म भरते टाइम कोई जिक्र नहीं किया है तो Graduation का डिटेल जो है वो आपका नहीं जो है यहाँ पर मांगा जाएगा। तो आई होप यहाँ पर आप भी समझ गए होंगे। बाकी यहाँ पर विशेष हम बात कर रहे थे NIOS DElEd टीचर को लेकर, तो आप लोग भी जो है यहाँ पर समझ गए होंगे। बाकी इसके अलावा बता दें आपका जो कुछ भी डाउट हो या फिर जो कुछ भी हो तो कमेंट बॉक्स में जो है आपको टेलीग्राम का लिंक देखने को मिलेगा। तो बहुत सारे मतलब एक तरीके से एक्सपर्ट है, मतलब बहुत सारे टेलीग्राम में ऐसे कैंडिडेट हैं जिनको पता है सोल्यूशन। तो आपका कुछ भी डाउट हो तो वहाँ पर आप डाउट अपना शेयर करिएगा, बहुत सारे लोग जो है आपको यहाँ पर रिप्लाई जो है वो देंगे, दे देंगे। बाकी जैसे ही आपका फॉर्म जो है वो मतलब सबमिट करना जो है वो आपका लास्ट डेट समाप्त हो जाएगा, फिर उसके बाद जो है वो आपको इसी चैनल पे जो है वो आपकी पीडीएफ और नोट जो है वो बिहार शिक्षक भर्ती से संबंधित आपका शेयर करना जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। क्योंकि अभी शेयर करेंगे तो बहुत सारे लोगों का डाउट है, वो अपना डाउट पूछते पूछते जो आपका पीडीएफ और नोट्स है वो आपका ऊपर चला जाता है, जो कि इस समय शेयर करना भी जो है जरूरी नहीं, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट जो है अपना अभी तक जो है फॉर्म सबमिट नहीं किए हैं। बाकी इसके अलावा बता दें आप शिक्षक जगत से जुड़े हैं फिर किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की आप तैयारी करते हैं तो इस platform right to right to education Sonbhadra को जो है सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो कोई भी अपडेट होगा, इन्फॉर्मेशन होगा, हम शेयर कर देंगे। टेलीग्राम से आप जुड़ जाएगा, कमेंट बॉक्स में जो है आपको टेलीग्राम का लिंक जो है वो देखने को मिलेगा। बाकी आप जो है यहाँ पर समझ गए होंगे, आप कुछ भी यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, 12th प्लस DElEd भी, Graduation प्लस DElEd भी, कोई यहाँ पर दिक्कत नहीं है। आप यदि कुछ भी सेलेक्ट करके आप अपना फाइनल फॉर्म सबमिट कर दिए हैं तो आप अपना फॉर्म जो है कैंसिल मत करिएगा, इस बात को जो है वो ध्यान रखना है। वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप लाइक भी कर सकते हैं, सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। कोई इससे संबंधित कोई, अ, व्यक्ति या फिर जान पहचान का व्यक्ति हो तो आप उसे शेयर भी जो है वो कर सकते हैं। बाकी जो कोई भी अपडेट होगा, इन्फॉर्मेशन होगा, हम शेयर कर देंगे। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless you all, thank you.